इसको जैसे ही हम क्रॉस करते हैं तो इस वाली कैंडल पर हमारी एंट्री बन जाती है और ये नीचे हमारा ये छोटा सा एसएल हो जाएगा। उसके बाद आपका पहला टारगेट गाइज, ये लाइन आपको दिख रही है डॉट डॉट लाइन, ये पहला आपका टारगेट रहेगा। आपका टारगेट ये आप सेकंड आप सेकंड टारगेट यहाँ तक बुक कर सकते हो। देखो, और यहाँ जैसे ही एंट्री लेते हैं पहला टारगेट हमारा गाइज यहाँ पर हमें मिलता है 227 पॉइंट का और सेकंड टारगेट हमारा है 425 पॉइंट। टोटल 425 पॉइंट को हम ब्रेकआउट करते हैं, यहाँ पर हमारी एंट्री बन जाती है और ये पहला टारगेट, उसके बाद सेकंड टारगेट हमारा यहाँ तक देखो। ये गाइज आज की ये स्ट्रेटजी बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है आपकी, यहाँ पर एंट्री बनती है, यहाँ तक का प्रॉफिट आप बुक करते हो। और ऐसी स्ट्रेटजी है गाइज जिसको आप हर जगह यूज़ कर सकते हो, चाहे आप crypto में ट्रेड करते हो, चाहे आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हो, चाहे आप स्टॉक में ट्रेड करते हो, क्रूड ऑयल में, कहीं भी आप ट्रेड करते हो, आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पर एंट्री होती है 409 पॉइंट का मूव आप कैप्चर करते हो पुट साइड की तरफ। ठीक इसी तरह से आप कॉल साइड की भी एंट्री लेते हो। इंडिकेटर का सेटअप है बिल्कुल सिंगल इंडिकेटर, एक इंडिकेटर गाइज इसमें आपको यूज़ करना है, एक से दो इंडिकेटर आपको यूज़ नहीं करने, ठीक है। दो इंडिकेटर की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही इंडिकेटर आप यूज़ करोगे। ये देखो यहाँ पर गाइज आपकी एंट्री बनती है और इस एंट्री से आप देखो यहाँ पर कितना 330 पॉइंट का मूव कॉल साइड का आप कैप्चर करते हो। बहुत गजब की स्ट्रेटजी है, बहुत सिंपल स्ट्रेटजी है। इसको आप देखो टाइम फ्रेम बताएंगे, टाइम फ्रेम पहले ही बता देते हैं। आप इसको एक मिनट, ठीक है, एक मिनट पर यूज़ कर सकते हो, पाँच मिनट पर यूज़ कर सकते हो और पंद्रह मिनट पर, ठीक है। ये तीन टाइम फ्रेम है जिस पर ये परफेक्ट काम करेगी और बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा गाइज। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, ठीक है। चीज़ें आपको बताएंगे, एसएल कहाँ पर हिट होंगे, टारगेट कहाँ पर रखना है। एसएल तो इसमें आपके ना के बराबर हिट होंगे, एसएल तो आप भूल ही जाओ। आप अगर एक मिनट का टाइम फ्रेम लगाकर भी ट्रेड करते हो ना, स्कैल्पिंग के लिए यूज़ करते हो तो भी है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो गाइज, ऑप्शन ट्रेडिंग अगर आप करते हो तो बहुत गजब की स्ट्रेटजी है, इसलिए आप ध्यान से देखिए। कॉपी और पेन लेकर चाहे ये तो बैठ जाइए, नोट कर लीजिए, वीडियो को सेव कर लीजिए जो आपका दिल करे, ठीक है। कंप्लीट वॉच कर लीजिए, आप कहोगे कि ये स्ट्रेटजी पहले हमें क्यों नहीं पता लगी, ठीक है। आप देखिए, आप शुक्रिया करोगे बस इस वीडियो को देखने के बाद। वीडियो कंप्लीट देखिए, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करना, बाद में पहले स्ट्रेटजी समझ लो, ठीक है। बहुत अच्छी स्ट्रेटजी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी गाइस। देखो बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी है, यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, आप खुद अभी बताओगे कि आपकी एंट्री कहाँ पर बनती है, पुट की एंट्री कहाँ बनेगी, कॉल की एंट्री कहाँ पर कहाँ पर बनेगी, ठीक है। आप खुद ही चीज़ों को देखोगे और आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी गाइस, ठीक है। बस इसमें एक चीज़ है कि आपको इंतज़ार करना है गाइस, आपको अपने सेटअप के बनने का इंतज़ार करना है और जैसे ही सेटअप बनेगा फिर बिना सोचे समझे गाइस आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट कर देना है और आप प्रॉफिट जनरेट कर पाओगे वहाँ से, ठीक है। मार्केट से आप प्रॉफिट जनरेट कर पाओगे, बस आपको सोचना विचारना नहीं है।
जैसे ही आपका सेटअप बनता है, जैसे यहाँ पर देखिए गाइज आपका सेटअप बना, ठीक है, यहाँ पर गाइज सेटअप बना और यहाँ पर आपकी एंट्री बनती है। और ये मूव आप देखो कितने पॉइंट का, 390 पॉइंट का गाइज आपने कैप्चर किया। ये फिलहाल बैंक निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है, आप इसको गाइज निफ्टी में यूज़ कर सकते हो। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगाया हुआ है, आप इसको एक मिनट पर भी यूज़ कर सकते हो, जितने पर चाहो आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी समझाते हैं आपको, ठीक है, और इंडिकेटर बताते हैं, इंडिकेटर का सेटअप बताते हैं। फिलहाल इंडिकेटर यहाँ से रिमूव कर देते हैं सारे, ठीक है। यहाँ पर देखिए रिमूव इंडिकेटर कर दिया हमने। अब देखिए चार्ट बिल्कुल प्लेन है आपके सामने, ठीक है। ये रिफ्रेश हमने कर दिया चार्ट, ठीक है। थोड़ा सा इसको साइज कम कर देते हैं, जूम कर देते हैं। देखिए इंडिकेटर के सेक्शन पर गाइज आपको आ जाना है। सिंपल सेटअप है, पहले सेटअप समझ लीजिए, फिर आपके सवालों के जवाब भी दे देंगे, ठीक है। सेटअप समझिए, सेटअप के लिए क्या करना है, tradingview की वेबसाइट हमने यूज़ की हुई है, फ्री इंडिकेटर है, ठीक है, फ्री का इंडिकेटर है। यहाँ देखिए इंडिकेटर लिखा हुआ है, इंडिकेटर पर अपन टच करेंगे। इंडिकेटर पर टच करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको टच करना है और यहाँ पर सर्च बॉक्स में आपको क्या लिखना है, सर्च बॉक्स में आपको लिखना है सप्लाई, ठीक है। आपको यहाँ सर्च बॉक्स में सप्लाई लिखना है गाइज। जैसे ही आप सप्लाई लिखेंगे उसके बाद A N D, supply and demand, ये आप लिखेंगे, क्योंकि आपको पता है मार्केट सप्लाई और डिमांड पर चलती है। जैसे ही आप सप्लाई एंड डिमांड लिखते हो तो आपके सामने बहुत सारे इंडिकेटर आते हैं, लेकिन आपको इनमें से कोई हर एक इंडिकेटर नहीं यूज़ करना। आपको गाइस सिर्फ ये वाला indicator supply and demand visible range Luxalgo, Luxalgo वाला इंडिकेटर आपको यूज़ करना है गाइज। आपको पता है luxalgo के इंडिकेटर बहुत एक्यूरेट होते हैं, ठीक है। तो अपन इस इंडिकेटर को यूज़ करेंगे। इसको यूज़ करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, ये इंडिकेटर लग जाएगा, ठीक है। ये सिंगल इंडिकेटर है, इसके साथ एक इंडिकेटर और बताएंगे आपको। एक इंडिकेटर बताया ना आपको, शुरू में बताया कि एक इंडिकेटर पर ट्रेड कर सकते हो, तो इस पर आप ट्रेड कर सकते हो, लेकिन और ज़्यादा कंफर्मेशन के लिए आपको एक इंडिकेटर और यूज़ कर अभी बताएंगे, उसका भी यूज़ करना है, ठीक है। देखो बिल्कुल सिंपल इंडिकेटर है, इसमें इंतजार क्या करना है गाइज आपको, देखो सेटअप का इंतजार करना पड़ेगा। सेटअप का इंतजार करोगे तो आपको ट्रेड मिलेगा, ट्रेड मिलेगा तो आप प्रॉफिट जनरेट कर पाओगे। इंतजार क्या करना है, इंतजार करना है आपको इस जोन में पहुंचने का। मार्केट जब इस जोन में पहुंचेगी, ये रेजिस्टेंस जोन है गाइज, ठीक है। यहाँ पर जब मार्केट पहुंचती है और यहाँ पर कोई बेरिश कैंडल आपको मिलेगी तो आप पुट की एंट्री बनाओगे। उसके बाद सेम यहाँ पर देखिए सपोर्ट जोन है, और जब यहाँ पर मार्केट आती है इस लाइन के नीचे तो यहाँ से रिवर्स होगी, यहाँ पर आप कॉल की एंट्री बनाओगे। बिल्कुल सिंपल सेटअप है इस इंडिकेटर का, इसमें आपको ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल सिंपल, बहुत सिंपल, बहुत ईजी, ठीक है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए गाइज, यहाँ पर अभी यहाँ पर आपको ट्रेड नहीं मिला है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, अगर आप इसको प्रैक्टिस करोगे ना जब प्रैक्टिस करोगे तो आप चीज़ें आपको समझ में आने लग जाएगी और जब चीज़ आप देखोगे प्रैक्टिस करके तो आपको बहुत अच्छी एक्यूरेसी देखने को मिलेगी और आप बढ़िया मूव इसमें कैप्चर कर पाओगे। जैसे यहाँ पर देखिए हम यहाँ नीचे की वाले जोन में यहाँ पर आ गए और यहाँ पर बुलिश कैंडल एक हैमर भी मिली हुई है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही ये वाली जो लाइन दिख रही है इस लाइन को हम क्रॉस करेंगे, यहाँ पर हमारी एंट्री इस ग्रीन कैंडल पर बन जाएगी। थोड़ा सा जूम करके समझा देते हैं ताकि आप अच्छे से समझ पाए चीज़ों को। फिर दूसरा इंडिकेटर एक और बताएंगे साथ में गाइज, ठीक है। देखो यहाँ पर गाइज क्या करना है आपको, बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी है। यहाँ पर देखो इस वाले जोन में हम आए और इस लाइन के जैसे ही नीचे हम आएंगे, यहाँ पर देखो गाइज नीचे अपन आते हैं इधर, यहाँ पर देखो ये हैमर बना, ठीक है। उसके बाद ये वाली जो लाइन है इसको जैसे ही हम क्रॉस करते हैं तो इस वाली कैंडल पर हमारी एंट्री बन जाती है और ये नीचे हमारा ये छोटा सा एसएल हो जाएगा। उसके बाद आपका पहला टारगेट गाइज, ये लाइन आपको दिख रही है डॉट डॉट लाइन, ये पहला आपका टारगेट रहेगा। उसके बाद आप एसएल को ट्रेड करके यहाँ तक आप जा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक आपका टारगेट, ये आप सेकंड टारगेट यहाँ तक बुक कर सकते हो। देखो पहला टारगेट आपको कितना मिलता है गाइज ये भी देख लेते हैं अपन, ठीक है गाइज। सेम इसी तरह से आप पुट की एंट्री भी बनाओगे। यहाँ पर देखिए हमारी एंट्री बनती है गाइज, ठीक है, यहाँ पर हमारी एंट्री बनती है और यहाँ जैसे ही एंट्री लेते हैं पहला टारगेट हमारा गाइज यहाँ पर हमें मिलता है 227 पॉइंट का और सेकंड टारगेट हमारा है 425 पॉइंट। टोटल 425 पॉइंट आप कैप्चर करते हो, ठीक है। बस इंतज़ार करना है किस चीज़ का, इस जोन में आने का, इस लाइन के नीचे, और अगर पुट की एंट्री बनानी है गाइज, पुट की एंट्री के लिए इस जोन में आने का, यहाँ पर, यहाँ पर जब आप आएंगे उसके बाद आपको रिवर्सल मिलेगा तो आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। इसमें आपके एसएल ना के बराबर हिट होंगे और प्रॉफिट आपको गाइज बहुत अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो चीज़ों को आप समझिए, ध्यान से देखिए और सीखिए। इसको बैक टेस्ट कीजिए, फ्रंट टेस्ट कीजिए। बैक टेस्ट करने के लिए हमने आपको बता दिया, फ्रंट टेस्ट गाइज अगर आपको करना है तो फ्रंट टेस्ट का बिल्कुल सिंपल तरीका है, पेपर ट्रेड कर लो या फिर आप पेपर ट्रेड नहीं करना तो एक सिंगल लॉट से आप 40-50 ट्रेड करो रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से। यहाँ पर देखो इस लाइन के आप साइड गए, यहाँ पर हमें बेरिश कैंडल मिली, ये जैसे ही लाइन को हम ब्रेकआउट करते हैं यहाँ पर हमारी एंट्री बन जाती है और ये पहला टारगेट, उसके बाद सेकंड टारगेट हमारा यहाँ तक देखो ये 5 मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ किया हुआ है। आप इसको सेम पैटर्न को गाइज आप 1 मिनट पर भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ठीक है गाइज, दूसरा इंडिकेटर आप अगर लगाना चाहे तो लगाइए, नहीं लगाना तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ एक ही इंडिकेटर पर आप अच्छे से ट्रेड अगर करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं तो आप इसी इंडिकेटर के बदौलत आप अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो अभी दूसरा इंडिकेटर रहने ही देते हैं, रहने दीजिए, आप इसी को लगाकर ट्रेड कीजिए और आप देखेंगे बहुत अच्छी एक्यूरेसी आपको देखने को मिलेगी। बैक टेस्ट कर लीजिए, बैक टेस्ट करके बताइए कितने ट्रेड आपने बैक टेस्ट किए, उसमें से कितने आपके पास हुए और कितने एसएल हिट हुए, ठीक है।
और उसके बाद फ्रंट टेस्ट कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए, और जब आपको भरोसा बन जाएगा इस, तो भरोसा जब आपका बनेगा तो आपका भरोसा ही मार्केट से आपको पैसा बना कर देगा। ये एंट्री आपको नहीं मिलेगी, आपसे छूट जाएगी, कोई बात नहीं, छूट गई छूट जाने दीजिए, ठीक है। आपको अपने सेटअप का इंतज़ार करना है, यहाँ पर आपको एंट्री मिलती है और ये प्रॉफिट आप बुक करते हैं, ठीक है। तो अपने सेटअप का इंतज़ार करना है, जब सेटअप बनेगा तब आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है। उम्मीद है जानकारी आपको समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।